नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों, महाराष्ट्र में अगले महीने विधानसभा का चुनाव होने जा रहा है और चुनाव की जो सरगर्मियां हैं काफ़ी तेज़ हो चली हैं। सारे जो बड़े-बड़े नेता हैं अब महाराष्ट्र की तरफ कूच कर रहे हैं। रैली भी शुरू होने वाली है, प्रत्याशियों के चयन भी शुरू होने वाले हैं। कुल मिलाकर महाराष्ट्र की राजनीति को लेकर इस समय गहमा-गहमी का माहौल पूरे देश में हो रहा है। इस बीच एक चेहरा महाराष्ट्र से काफी ज्यादा सुर्खियां बटोर रहा है। इनको देखिए, क्या इनको आप चेहरे से पहचानते हैं? अगर नहीं तो मैं आपको इनके बारे में थोड़ा जानकारी देना चाहता हूं। इनका नाम है राजरत्न अम्बेडकर। नाम में अंबेडकर है लेकिन काम कितना अंबेडकर जैसा है, आज इस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो इनका नाम है राजरत्न अम्बेडकर। तो जैसा कि नाम इनका राजरत्न अम्बेडकर है, जाहिर तौर पर ये बाबा साहेब के घराने से आते हैं और ये रिश्ते में अगर मैं बात करूं तो बाबा साहेब के पर-, पड़पौत्र लगते हैं। इनके पिताजी का नाम है अशोक अंबेडकर, जो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी के पोते थे। और बाबा साहेब के एक और पोते हैं प्रकाश अंबेडकर। तो प्रकाश अंबेडकर और राजरत्न अंबेडकर चाचा भतीजे हुए। तो दोस्तों, ये रिलेशन आपको बताना बहुत ज़रूरी है, जिससे आप कनेक्ट कर पाएं, इनकी शख्सियत का आप अंदाज़ा लगा पाएं कि ये कितनी बड़ी शख्सियत है। तो इन्होंने बयान क्या दिया, सबसे पहले इनके बयान पर हम चर्चा करेंगे। इन्होंने कहा है कि जो आरपीआई है, RPI Republican Party of India, ये तो आप सभी को मालूम है कि ये बाबा साहेब की पार्टी थी। हालांकि आरपीआई की हालत ये है कि ये भी कई टुकड़ों में बटी हुई है। ठीक वैसे ही जैसे मान्यवर जी ने जो बामसेफ बनाई थी, जो एक सामाजिक संगठन था, वो बिखरा हुआ है, अलग-अलग टुकड़ों में बटा हुआ है। ठीक ऐसे ही आरपीआई भी अलग-अलग हिस्सों में बटी है। और एक आरपीआई तो आप लोग जानते हैं जो काफी एक्टिव है इस समय, आरपीआई अठावले। आठवले साहब को आप सब जानते हैं, लगातार मोदी जी का साथ दे रहे हैं, मोदी जी के कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं, बीजेपी का साथ छोड़ने को ही तैयार नहीं है। अब आते हैं इनके बयान पर। राजरत्न साहब को अचानक ख्याल आया, एक बड़ा ख्याल आया, और इनका ख्याल अच्छा भी हो सकता है। इन्होंने ख्याल करते हुए कहा, या यूं कहिए कि वादा दावा करते हुए कहा है कि भाई आरपीआई जो है पार्टी, अब उसे पुनर्जीवित किया जाएगा, उसे अब रिवाइव किया जाएगा।
क्योंकि ये पार्टी विरासत है बाबा साहेब की और इस विरासत को आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो राजरतन साहब चाहते हैं कि आरपीआई पार्टी फिर से जीवित हो, यानी एक लाइन में वो आरपीआई के अध्यक्ष बनना चाहते हैं। जब भाई पार्टी जीवित हो जाएगी, जब पार्टी, अ, चलने लगेगी, एक्-, एक्टिव हो जाएगी, तो जाहिर तौर पर जो जीवित करेगा वही उसका राष्ट्रीय अध्यक्ष होगा। तो कुल मिलाकर अब पूरी तरीके से राजनीति में सक्रिय होने जा रहे हैं राजरतन अंबेडकर साहब। अब आप पूछेंगे भाई क्यों सक्रिय होने जा रहे हैं? सक्रिय इसलिए होने जा रहे हैं क्योंकि हमने कहा ना कि महाराष्ट्र में विधानसभा का चुनाव होना है। महाराष्ट्र का जो विधानसभा का चुनाव है बहुत दिलचस्प होने जा रहा है। और देखिए महाराष्ट्र से ही आते हैं प्रकाश अंबेडकर भी। और महाराष्ट्र में एक दिलचस्प बात आपको बताऊं तो बाबा साहेब बहुजनों के नाम पर सैकड़ों पार्टियां बनी हैं, सैकड़ों पार्टियां। इसका मतलब यह है कि बाबा साहेब का जो गृह राज्य है वहां के बहुजन आपस में एकजुट नहीं हो पाए हैं, तभी तो पार्टियां बन रही हैं, हर घर में दो पार्टी बन रही है। अब प्रकाश अंबेडकर, राजरत्न अम्बेडकर साहब जब पार्टी बनाएंगे तो लोग क्या कहेंगे, भाई चाचा के पास जाएं या भतीजे के पास। हालांकि प्रकाश अंबेडकर जिनकी पार्टी है वंचित बहुजन अघाड़ी, वो कुछ हद तक कामयाब होती हुई नजर आ रही है। महाविकास अघाड़ी के साथ भी ये रहे और अब अकेले लड़ेंगे या फिर मायावती जी के साथ आएंगे। और राजरतन जी ने एक बड़ा बयान मायावती जी को लेकर दिया है। उन्होंने एक बड़ा बयान देते हुए कहा कि मायावती जी का जो वोट बैंक है वो शिफ्ट हो रहा है। तो राजरत्न अम्बेडकर कह रहे हैं कि जो बहन जी का वोट है वो शिफ्ट हो रहा है, यानी जो और पार्टियां हैं उनकी तरफ जा रहा है। इनके बयान से ऐसा लग रहा है, प्रतीत हो रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये बीएसपी के वोटरों पर नज़र रखे हुए हैं कि भाई जब पार्टी बनेगी, आरपीआई जीवित हो जाएगी तो हम उनको इधर शिफ्ट कर लेंगे। कई जानकार इस पर भी चर्चा कर रहे हैं कि इनकी मंशा यही है कि महाराष्ट्र में खुद को सबसे बड़ा बनाया जाए। हालांकि ये बहन जी की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों, राजरतन ने क्या कुछ कहा है, आइए मैं आपको उनका बयान सुनाता हूं।
बहन जी के भी वोट्स शिफ्ट हो गए। इसमें दोष कहीं ना कहीं हमारा भी है। हमारे इन नेताओं ने क्रेडिबिलिटी अपनी लॉस्ट कर दी है। इनका विश्वास कहीं ना कहीं समाज, अ, का विश्वास उठ गया है इन पे से, और इसलिए ये वोट्स जा रहे हैं। और इसलिए मैं आज फिर से हमारे समाज के वोट्स हमारे ही पार्टी में आए, ना इस इंडी ना एमवीए के लिए जाए, और हमारे वोट्स का रिप्रेजेंटेशन में तब्दील हो। इसके लिए आज मैं बाबा साहब के रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया को फिर से रिवाइव करके इस पॉलिटिकल मूवमेंट को अपने हाथ में लेने की मुहिम कर रहा हूं। जो विश्वास अपने बहन जी पे दिखाया, मेरे चाचा जी पे दिखाया, मैं चाहता हूं कि यह विश्वास एक बार आप मेरे पे दिखाएं। याद रखिएगा, मैं उस डीएनए से हूं जिस डीएनए ने इस देश में अढ़ाई हजार साल की गुलामगिरी को एक साठ साल के उनके जीवन कार्यकाल में खत्म कर दिया। उस डीएनए को लेकर मैं चल रहा हूं।
तो सुना आपने, राजरतन कह रहे हैं कि भाई जो समाज है उनका विश्वास इन पार्टियों से उठ रहा है, इसलिए हम बाबा साहेब की जो आरपीआई पार्टी है उसे हम जीवित करेंगे। दोस्तों, बाबा साहेब ने कहा था कि एकजुट रहिए, संगठित रहिए, शिक्षित रहिए, संघर्ष करिए। क्या ये जो तीन चीज़ें बाबा साहेब ने कही थीं, क्या बहुजन समाज उनकी इन बातों पर अमल कर पा रहा है? ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि अगर एक ही घर में, सोचिए दोस्तों, बाबा साहेब के ही घर में कई लोग पार्टी बना लेंगे तो फिर बहुजन समाज कहाँ जाएगा? अरे वो बामन मेश्राम के पास जाएगा, अठावले के पास जाएगा, प्रकाश अंबेडकर के पास जाएगा, बहन जी के पास जाएगा, या फिर राजरत्न अम्बेडकर के पास जाएगा। महाराष्ट्र में चुनाव होगा तो कहाँ जाएगा भाई? उसके लिए तो मुसीबत ही है। वो कैसे अपनों को, वो कैसे अपनों को चुने, किसको चुने किसको ना चुने? क्यों नहीं बहुजन समाज आपस में एकजुट है? ये बहुत बड़ा सवाल है। और जिस आरपीआई को जीवित करने की बात कर रहे हैं राजरतन, क्या इतना आसान है? और अगर आसान है तो फिर प्रकाश अंबेडकर जी ने उस पार्टी को जीवित क्यों नहीं किया? ये बहुत बड़ा सवाल है। प्रकाश अंबेडकर जो कि पोते हैं, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी के पोते हैं, और ये तो पड़पौत्र हैं, यानी उनके पोते के बेटे हैं, तो फिर प्रकाश अंबेडकर जी ने क्या बड़ी चूक कर दी? भाई वंचित बहुजन अघाड़ी किसे नाम याद है? जाके सौ लोगों से बात करिए, पंचानवे लोग नहीं बता पाएंगे कि प्रकाश अंबेडकर जी की पार्टी का नाम क्या है। अब तो लोग आरपीआई को भूलने लगे हैं। हाँ, एएसपी एक पार्टी उभर रही है, उसके बारे में बात हो रही है, बसपा के बारे में बात हो रही है। तो मानवर जी या फिर बाबा साहेब, इनके विचारों को एक छत के नीचे कब लाया जाएगा? ये बहुत बड़ा सवाल है। कोई नेतृत्व क्यों नहीं कर पा रहा है बहुजन समाज को? बहुजन समाज इतना दलों में, नेताओं में क्यों बढ़ रहा है? अगर ऐसे ही बढ़ते रहे तो फिर शासन कभी नहीं कर पाओगे।
बाबा साहब ने भी ख्वाब देखा था कि हमें शासक बनाना है, शासक। शासन करना सिखा रहे थे, शासन कैसे करें, शासक बनेंगे तभी अपने लोगों का कल्याण होगा, और धड़ों में बटे रहेंगे तो फिर कल्याण कभी नहीं होगा। खुद का कल्याण तो कर लेंगे, पार्टी बना लेंगे, अध्यक्ष बन जाएंगे, आपका कल्याण तो हो जाएगा, आप राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाएंगे। और एक बात बताऊं आपको, कोई भी किसी को पार्टी बनाने से नहीं रोक सकता, नहीं रोक सकता। ना आप रोक सकते हैं, ना मैं रोक सकता हूं, क्योंकि सबको फ्रीडम है, स्वतंत्रता है। ना आप चंद्रशेखर को रोक पाएंगे, ना आप राजरतन को रोक पाएंगे, किसी को नहीं कोई रोक पाएगा। लेकिन फिर वही विचारधारा की बात आती है कि किसकी असली विचारधारा मानी जाए। क्या ये बहुजन समाज के लिए कंफ्यूजन का मामला नहीं हो जाएगा? क्या बहुजन समाज ऐसा होने पर कंफ्यूज नहीं होगा? क्योंकि यूपी में देखिए कई सारी पार्टियां हैं, महाराष्ट्र में तो सैकड़ों पार्टियां हमने आपको बताई। तो ज़रूरी पार्टी नहीं, ज़रूरी है कि एक छत के नीचे आएं, संगठित होकर दिखाएं, तब जाकर शासन आएगा। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। राजरतन जी के फैसले से आप लोग सहमत हैं, असहमत हैं, प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।